नागदा जिला उज्जेन से तीन किलोमेटर दूर गाउं खजुरिया में मंगलवार को सुबह दस बजे बिजली गिरने से दो चचेरे भाईयों की मोत हो गई मिली जानकारी के अनुसार अरजुन पिता प्रताप सीह गुरजर उम्र 32 वर्ष व करन पिता हरी सीह गुरजर उम्र तेविस सुबह खेज से घर लोट रहे थे इसी दोरान बादल गरजे और बिजली गिरी जिससे दोनों की मोत हो गई मृतक करन क्रशी उपजवंडी के पूर्व अध्यक्ष व भाजपा नेता का बेटा है ग्रामिन दोनों को नागदा अस्पताल लेकर पहुँचे जहां डॉक्टर ने दोनों को मृत गोशित कर दिया विधायक दिलिप सीह गुरजर भी मोके पर पहुँचे नागदा से संजेश अर्मा के रिपोर्ट